हाय फ्रेंड्स, आज मैं बनाऊँगी अफ़गानी पनीर मसाला। और इसका जो टेस्ट होता है बिल्कुल हटके होता है रेगुलर वाली पनीर रेसिपीज़ से। एक बार आप इस रेसिपी को ट्राई कर लेंगे तो फिर आपकी ये फेवरेट रेसिपी हो जाएगी। बहुत ही रिच क्रीमी होती है तो इसका खाने का स्वाद भी बहुत ही ज़्यादा लाजवाब है। तो चलिए फिर इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पनीर को मैरिनेट करेंगे। ये मैंने लगभग 300 ग्राम पनीर लिया है। इन्हें इस तरीके से रेक्टेंगुलर शेप में कट किया है। अब मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, थोड़ा सा एक चौथाई चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक से दो चम्मच तेल और बारीक कटा हरा धनिया। मसाले को हम अच्छी तरीके से पनीर पे लगा देंगे और अब पंद्रह मिनट के लिए पनीर को मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। के बाद सबसे पहले हम पनीर को फ्राई करेंगे। दो से तीन चम्मच तेल गरम किया है। अब हम सारे पनीर पीसेस इसमें रख देंगे और इन्हें हम दोनों तरफ़ से अच्छे से फ्राई करेंगे। अब पनीर पीसेस फ्राई हो चुके हैं, इन्हें हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और अब ग्रेवी बनाते हैं। ग्रेवी बनाने के लिए सेम पैन में मैंने दो से तीन प्याज कटे हुए डाले हैं, साथ में मैंने इसमें दो हरी मिर्चें डाली हैं, लहसुन अदरक डाला है और सात से आठ काजू डाले हैं। इन्हें थोड़ा मिक्स करेंगे। थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया है। प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, इसका कलर चेंज नहीं करना है। सो हल्का सा दो से तीन मिनट के लिए हम पकाएँगे और अब इन्हें ठंडा होने देंगे अच्छे से। जब ठंडा हो जाएगा तब हम इन्हें ग्राइंडिंग जार में लेंगे और फिर उसमें दो चम्मच गाढ़ा दही डालेंगे और दही डालने के बाद हमें इनका एक स्मूथ पेस्ट बनाना है। हम ग्रेवी तैयार करेंगे। इसके लिए पैन में दो चम्मच तेल गरम किया है, साथ में एक चम्मच मैंने बटर डाला है। अब कुछ खड़े मसाले डालेंगे, जैसे एक तेज पत्ता, तीन से चार लौंग, दो छोटी इलायची, दालचीनी का टुकड़ा। इसमें मैंने मिक्स किया है आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच ज़ीरा पाउडर। और अब जो हमने प्याज और काजू का पेस्ट बनाया था वो हम इसमें मिक्स कर देंगे और ढककर इन्हें हमें पाँच से सात मिनट पकाना है। ये देखिए पेस्ट अच्छे से पक चुका है। अब इसमें हम मिक्स कर देंगे दो चम्मच ताज़ी मलाई। अब इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे और अब इसमें मैं डालूँगी एक चम्मच कसूरी मेथी, तीन से चार हरी मिर्चें, नमक स्वाद अनुसार, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला। और अब मसाले को अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब इसमें लगभग आधा कप पानी डालूँगी। पानी डालने के बाद अब हम इसमें पनीर पीसेस भी मिक्स कर देंगे।
और अब दो से तीन मिनट के लिए ढककर पकाएँगे। और अब दो मिनट बाद देखिए, ये लाजवाब सा बहुत ही ज़्यादा यमी अफ़गानी पनीर मसाला रेडी हो चुका है। लास्ट में इसमें बारीक कटा हरा धनिया डालेंगे और आप इसे सर्व कीजिए और इसके खाने का मज़ा लीजिए। सो गाइज़ आपको ये रेसिपी कैसी लगी? वीडियो में हमें लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें और आगे भी इसी तरह की न्यू और डिफरेंट रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। आज बनेगा शाही मटर पनीर पुलाव। इतना लाजवाब, इतना टेस्टी कि खाते खाते पेट भर जाएगा पर मन नहीं भरेगा। तो फिर से बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए एक पैन में सबसे पहले घी गरम करेंगे, उसमें हम पनीर के पीसेस को फ्राई करेंगे। दोनों तरफ से अच्छे से पनीर के पीसेस को हमें फ्राई करना है। अब ये पनीर फ्राई हो चुका है, इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। और अब हम फ्राई करेंगे आठ से दस काजू और कुछ बादाम। पहले हम काजू और बादाम को फ्राई करेंगे, देन उसके बाद हम इसमें साथ ही में डाल देंगे कुछ किशमिश के दाने, क्योंकि किशमिश बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है तो बस इसे हल्का सा ही सौटे करेंगे और, और फिर इन्हें भी हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। और अब डालेंगे कुछ खड़े मसाले, जैसे एक तेज पत्ता, तीन से चार हरी इलायची, काली मिर्च के दाने, लौंग, एक दालचीनी का टुकड़ा और एक बड़ी इलायची। इसमें मैंने डाला है साथ में आधा चम्मच ज़ीरा और एक प्याज लंबाई में कटा हुआ। साथ में डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा कप ताज़े मटर के दाने। एक से दो मिनट हम पकाएंगे मटर को। अब इसमें मैं डाल दूंगी तीन हरी मिर्चें और एक कप पानी में भिगोया हुआ बासमती राइस, क्योंकि एक कप चावल मैंने लिए थे जो पानी में भिगोए थे। अब इसमें हम डालेंगे लगभग डेढ़ कप पानी। नमक स्वाद अनुसार और एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर। इन्हें हल्का हल्का मिक्स करेंगे ताकि चावल के दाने टूटे नहीं। और अब एक उबाल आने पर इसमें हम डाल देंगे fried paneer pieces, fried nuts और अब ढककर हमें इन्हें आठ से दस मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाना है। अब ये देखिए चावल पक चुके हैं।
फ्लेम ऑफ कर देंगे और अब इसमें हम लास्ट में डालेंगे लगभग दो चम्मच देसी घी, आधे नींबू का रस, बारीक कटा हरा धनिया और एक चम्मच केसर भिगोया हुआ दूध। और 10 से 15 मिनट के लिए हमें इन्हें ढककर ऐसे ही रख देना है, उससे चावल और अच्छे फूल जाते, खिल जाते हैं। और फिर इन्हें गर्मा गर्म सर्व कीजिए। जब भी मेहमान आए या कुछ अच्छा खाने का दिल करे तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सो गाइज़, आपको ये रेसिपी कैसी लगी वीडियो में हमें लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और आगे भी इसी तरह की रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी रेस्टोरेंट स्टाइल पनीर कोरमा की रेसिपी। और ये इतना टेस्टी होता है कि अब जब भी आप घर में पनीर बनाएंगे तो फिर आप इस रेसिपी को तो हफ्ते में एक बार ज़रूर ट्राई करेंगे। इसमें टमाटर नहीं डलता है और ये बहुत जल्दी बन जाता है और बहुत ही लजीज इसका स्वाद होता है। तो इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले इसके लिए हमें प्याज को फ्राई करना पड़ेगा। तीन प्याज के लच्छे हैं जिन्हें मैंने फ्राई किया है। अब इन्हें हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और उसके बाद थोड़ा सा ऑयल कम कर लेंगे। और अब हम इसमें पनीर के पीसेस फ्राई करेंगे। ये मैंने 200 ग्राम पनीर लिया है। दोनों तरफ से पनीर को हमें अच्छे से फ्राई करना है। अब ये देखिए पनीर दोनों तरफ से बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इन्हें हम एक बॉल में निकाल लेंगे और नमक मिले गुनगुने पानी में रखेंगे जब तक हम ग्रेवी तैयार करते हैं। ग्रेवी बनाने के लिए सबसे पहले एक पेस्ट रेडी करेंगे। इसमें ये प्याज के लच्छे जो फ्राई किए थे ये ठंडे हो चुके हैं। अब इन्हें ग्राइंडिंग जार में डालेंगे। साथ में मैंने 15 से 20 काजू डाले हैं जिसे आधे घंटे पहले पानी में भिगो दिया था। और अब मैंने डाला है आधा कप ताज़ा दही और इन्हें हम अच्छे से ग्राइंड करके इनका एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। उसी सेम पैन में एक चम्मच बटर डालेंगे। अब कुछ खड़े मसाले डाले हैं, ज़ीरा, दालचीनी, तेज़पत्ता, काली इलायची और दो से तीन छोटी इलायची। अब इसमें डालेंगे एक से डेढ़ चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन के पेस्ट को हमें थोड़ा सा अच्छे से सेकना है। अब कुछ पीसे मसाले डालेंगे, हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर। इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब हम इसमें प्याज, काजू और दही का पेस्ट मिक्स कर देंगे। और इस मसाले को हमें बहुत अच्छे से सेकना है जब तक इसमें ऊपर तेल ना आ जाए। थोड़ा सा आधा कप पानी भी डाल देंगे।
अब ढककर हम इसे चार से पाँच मिनट के लिए पकाएँगे। अब ये देखिए ग्रेवी में ऊपर से तेल आ गया है। अब हम इसमें फ्राइड पनीर पीसेस मिक्स कर देंगे। साथ में मैंने दो हरी मिर्चें डाली हैं, नमक स्वाद अनुसार, आधा चम्मच गरम मसाला, कसूरी मेथी। पनीर के पीसेस को हम अच्छे से ग्रेवी में मिक्स करेंगे और अब दो से तीन मिनट के लिए ढककर और पकाएँगे। ये देखिए पनीर कोरमा बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इसमें बारीक कटा हरा धनिया डालिए और इसे फटाफट गर्मा गर्म रोटियों के साथ सर्व कीजिए। Hi guys, welcome to ChillySeeds Kitchen. So आज की जो रेसिपी है वो है मज़ेदार से टेस्टी से क्रीमी मशरूम, और ये बिल्कुल इंस्टेंट रेसिपी है। सिर्फ 10 मिनट में हम इसे बनाकर तैयार कर लेंगे और ज़्यादा तामझाम भी इसमें करने की ज़रूरत नहीं है। आप इसे चावल के साथ खाइए, रोटी के साथ खाइए या वैसे ही इसे स्नैक्स की तरह खा लीजिए। बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है। तो चलिए फिर फटाफट से इस रेसिपी को शुरू करते हैं। क्रीमी मशरूम बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल गरम करेंगे। साथ ही में मैंने इसमें एक चम्मच बटर भी डाल दिया है। अब मैंने इसमें आधा चम्मच ज़ीरा डाला है। इसके बाद मैंने इसमें डाला है दो चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन। लहसुन का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अब मैंने इसमें डाला है दो ग्रीन चिली कटी हुई। आप चाहें तो बड़ी बड़ी ग्रीन चिली भी डाल सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे क्यूब्स में कटा हुआ प्याज और शिमला मिर्च। अब इसमें डाल दिया है मैंने अच्छे से धोकर स्लाइसेस में कटे हुए 200 ग्राम मशरूम। अगर आप छोटे वाले मशरूम ले रहे हैं तो चाहे आप इन्हें साबुत ही डाल दीजिए, काटने की भी ज़रूरत नहीं है। अब इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे और ढककर हम इन्हें दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे। अब दो मिनट बाद चेक करेंगे कि सब्जियां आधी कच्ची पक चुकी हैं। हमें इसी तरीके से इन्हें रखना है, बहुत ज़्यादा इन्हें नहीं पकाना है। अब इसमें कुछ सूखे पीसे मसाले डालेंगे। तो मैंने इसमें डाल दिया है एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। अब इन्हें भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे ताज़ी मलाई दो चम्मच। वैसे मैंने तो ये अमूल की क्रीम डाली है, पर अगर आप चाहें तो घर की ताज़ी मलाई भी डाल सकते हैं, उससे भी स्वाद बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। साथ ही में मैंने इसमें डाला है एक चौथाई चम्मच चिली फ्लेक्स, एक चौथाई चम्मच मिक्स हर्ब्स, ऑरिगेनो या गार्लिक सीजनिंग, जो भी आपके पास अवेलेबल हो, और डाल दिया है एक चौथाई चम्मच गरम मसाला।
अब ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। और देखिए कितनी ही जल्दी हमारी ये सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। सो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो में लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। और आप आगे भी इसी तरह की क्विक और इजी रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।